हेलो फ्रेंट्स कैसे आप लोग आए हम जानेंगे कुछ नए और कुछ पूराने मॉट्स के बारे में जो की बहुत ही ज़्यादा यूजफुल है सो इतर ट्विस्टिंग टाइम लेट्स चंपर इट इन्टु इट फ्रेंट्स और आप चाहते हैं कि आपका फोन आपके अलावा कोई और ना देख पाई जब आप फोन में कोई टास्क कर रहे हो तो आप अभी प्लिश्टोर से स्क्रिन फिल्टर एप इंस्टल कर लिजे होगा नेक्स्ट है वोल्यूम कोंट्रोल एप इस एप के मदद से आप फोन के ओवराल वोल्यूम यानि रिंग्टून वोल्यूम मेडिया वोल्यूम और नोटिफिकेशन वोल्यूम को एक साथ कोंट्रोल कर पाएंगे मतलब आप जब भी वोल्यूम को डिक्री या फिर इन वहां से डार्याक्ट मोब कर सकता हूँ मेरे फेवरेट एप पे सरकल पर आप अपने सभी फेवरेट एप को यहाँ पर रख सकते हैं और क्विगली एस से स्वाइब करके उसे एक्सेस कर पाएंगे नेक्स्ट एप है आई एप टी टी इसका मतलब होता है इप दीस दीश दैं देट यह एक स्मार्टपॉन ऐटोमेशन एप है जो कि आपके स्मार्टपोन को और भी यादा स्मार्ट बनाता है माले यह मैं कोलीज में अपने फ्वन को सालेंट देखना चाहता हूँ तो मैं इस इप दीश में कोलीज का लोगशन एट कर दोंगा और then that मतलब टास्क में silence का option एट कर दूँगा तो मैं जब भी collision location पर जाऊंगा फून automatically silent mode पर आ जाएगा यसे ही आप किसी भी situation या फिर condition के लिए अलग-अलग task set कर पाएंगे next है button में पर जिसके मदद से मैं किसी भी button पर कोई भी extra task को set कर पाँगा जैसे कि मैंने volume down key पे screenshot को add करा है जब भी मैं volume down key को twice प्रेस करूँगा तो screenshot अपने आप capture हो जाएगा अगर आपको blog अगरा rate कोते time पे पूरा का पूरा screen युच करना है तो आपको download करना चाहिए full screen एप जिसके मदद से आप किसी भी page को full screen में तेक पाएंगे यहाँ पर status bar और navigation की भी height हो जाते है फ्रेंट्स अगर आप test को copy paste copy paste करते रहते हैं तो आप जोरू एक problem फिस करते होंगे अगर हम कुछ text copy करने के बात कुछ और text को copy करते हैं तो पहले जो text copy करा था वो हुमारे पास नहीं रहता तो हमें दुबारा पहले वाले text को copy करना पड़ता है तो अगर आप clearboard action and manager app instant कोते हैं तो आपको यहाँ पर आपके सभी old copy text मिलाते हैं साथ में इस से related बहुत सारे options पे मिलाते हैं आपको तो फ्रेंट्स यह थे कुछ useful mods अगर आपको इस वीडियो का second part भी चाहिए तो नीचे comment करके ज़रू बताना मैं कुछ और useful mods लेकर तो फ्रेंट्स वीडियो चलवा तो एक लाइक और एक सद जरू कोना और ऐसे और इंट्रेस्टिंग वीडियो जी दिखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे और नीचे जो बैल आइकोन है उसे प्रेस कोना बिल्कुल भी महत बोलना थेंक्यो पर वचिंग दिस व झाल